Hi guys, welcome back to my YouTube channel. I hope आप लोग ठीक ठाक होंगे। आज के वीडियो में हम जो है वो Visa डॉक्यूमेंट्स पर बात करेंगे, Visa और DOV के डॉक्यूमेंट्स पर। तो सबसे पहले मैं आपको एक बात बहुत इजी और बहुत आसान अल्फाज में क्लियर कर दूं कि सीमिया और DOV हैं तो एक चीज़ नहीं, लेकिन ऑल्टरनेट है। अगर आपके पास सीमिया है तो आपको DOV नहीं चाहिए, अगर आपके पास DOV है तो आपको सीमिया नहीं चाहिए। मोटी मोटी दो चीज़ें हैं आपके पास। जब आप Visa फाइल करने चाहते हो तो आपके पास मोटी मोटी दो चीज़ें होती हैं। एक हाथ में आप अपने Visa डॉक्यूमेंट्स कह लो, आपके दूसरे हाथ में आपके DOV के डॉक्यूमेंट्स हैं। लेट से आपके पास DOV नहीं है, आपने सीमिया अप्लाई किया है, सीमिया आपके हाथ में आ गया है, तो आपको अब DOV के डॉक्यूमेंट्स की कोई नीड नहीं है। सिंपली आपको Visa डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर करना है। DOV के डॉक्यूमेंट्स में मोस्टली आपके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स होते हैं। ऐसा नहीं है कि आपके पास सीमिया आ गया तो आप अपने डिग्रीज और ट्रांसक्रिप्ट्स एम्बेसी में लेकर जाओ ही ना, ऐसा ऐसी गलती ना करना। DOV के अलग से कुछ फॉर्म्स होते हैं, फॉर्म ए, फॉर्म सी और कुछ रिक्वायरमेंट्स होती हैं। तो सीमिया होगा तो वो रिक्वायरमेंट्स आपको पूरी नहीं करनी पड़ेंगी। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कि DOV के डॉक्यूमेंट्स आपको कौन कौन से चाहिए होते हैं। पहले DOV को डिस्कस करते हैं, फिर Visa की तरफ जाते हैं। तो DOV में जो आपके बहुत बेसिक डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स होते हैं, वो एक मस्ट है। तो आपकी मैट्रिक की मार्कशीट और मैट्रिक का सर्टिफिकेट, मतलब टेंथ के डिटेल्स, टेंथ के मैट्रिक मार्क, टेंथ की डिग्री और ट्रांसक्रिप्ट, और इसको फिर आपने जो कराना है अटेस्टेशन कहाँ से करानी है, वो आपने सबसे पहले जो है वो बोर्ड से करानी है, बोर्ड के बाद IBCC से करानी है और फिर मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर से करानी है। इसी तरह आपकी ट्वेल्थ की मार्कशीट है और डिग्री है, इसको भी आपने बोर्ड से करानी है, फिर IBCC से करानी है, फिर embassy ministry of foreign affair से करानी है। इस तरह फिर आपकी बैचलर्स की डिग्री और बैचलर्स की ट्रांसक्रिप्ट आ जाती है। सबसे पहले आपने करानी है इसको <clears throat> HEC से, हायर एजुकेशन कमीशन से, और फिर उसके बाद ministry of foreign affairs Pakistan से करानी है। जब आपके ये तीनों डॉक्यूमेंट्स तीनों डॉक्यूमेंट्स अरेंज हो जाते हैं, जहाँ जहाँ से अटेस्टेशन वेरिफिकेशन करानी है आप करा ली, उसके बाद आपने इनकी दो दो कॉपीज़ करानी है। कॉपीज़ जो हैं वो ओरिजिनल्स की होती हैं, जैसे आपने ओरिजिनल अटेस्ट करा लिए तो फिर उसकी कॉपीज़ करानी है, मतलब अटेस्टेशन जो है वो कॉपीज़ की नहीं होती। बहुत लोग मुझसे ये पूछ रहे होते हैं कि अपने हमने डिग्रीज़ जो ट्रांसक्रिप्ट्स हैं वो कॉपीज़ को भी अटेस्ट कराना है। नहीं, ओरिजिनल आपने अटेस्ट करा लिए तो ओरिजिनल्स की कॉपी करा लो तो वो भी अटेस्टेड में ही काउंट होती है। तो ये आपके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स थे। इसके बाद आपकी जो है वो CNIC आ जाती है। मतलब ये वो डॉक्यूमेंट्स बता रहा हूँ जो आप अपने साथ कॉन्सुलेट या एम्बेसी लेकर जाओगे। वैसे तो जब एप्लीकेशन, Visa एप्लीकेशन से पहले चाहे एम्बेसी हो चाहे कॉन्सुलेट हो, उनकी वेबसाइट पर जो है वो update list, updated check list आ जाती है, लेकिन एक आइडिया के मुताबिक आप ये ये डॉक्यूमेंट्स अपने प्रिपेयर कर सको। तो इसी तरह फिर आपके पासपोर्ट की कॉपी है और CNIC की कॉपी है। यहाँ पर आपका पासपोर्ट जो है ना, पासपोर्ट, तो उसकी वैलिडिटी मिनिमम थ्री मंथ्स होनी चाहिए। जब आप Visa फाइल कर रहे हो उसके बाद तीन मंथ्स की उसकी वैलिडिटी होनी चाहिए। और उसके बाद फिर आपकी कोई रिसेंट रिसेंट फ़ोटोग्राफ्स हैं, मतलब कुछ पिक्चर्स होती हैं आपकी वाइट बैकग्राउंड में, तो आप आप गूगल करो कि क्या रिक्वायरमेंट है आपकी पासपोर्ट या Visa के लिए आपकी पिक्चर की, तो उसमें आपको रिक्वायरमेंट्स जो भी होंगी आपने उसी हिसाब से पिक्चर्स बनवानी है। उसके बाद आपका आपकी जो है प्री इनरोलमेंट है, आपने प्री इनरोलमेंट अप्लाई की होगी तो प्री इनरोलमेंट समरी जो आपकी आई होगी ना यूनिवर्सिटी टेली पोर्टल पर, आप उसको वहाँ से डाउनलोड कर दो। उसके बाद फिर आपका जो है एडमिशन लेटर है, एडमिशन लेटर भी आपने डाउनलोड करके अपने पास रखना है। अगर कुछ यूनिवर्सिटीज़ ऐसी होती हैं जो एडमिशन लेटर नहीं देती तो आपने सिंपली ये करना है, जो ईमेल उन्होंने भेजी है कि आपका एडमिशन हो गया है तो आप उसका जो पीडीएफ होता है, जीमेल का पीडीएफ, वो डाउनलोड करके अपने पास रख लो और उसको साथ में अटैच कर दो। तो ये थे बहुत सिंपल DOV के डॉक्यूमेंट्स। अगर आपके पास सीमिया है तो इन सबको आप मतलब साथ रख ही लो। पासपोर्ट तो आपको वैसे भी चाहिए होता है, फ़ोटोग्राफ आपको चाहिए होती है, प्री इनरोलमेंट समरी चाहिए होती है, और बस फॉर्म ए और फॉर्म सी होते हैं जो आपके सीमिया है तो आपको ये चीज़ें नहीं चाहिए होंगी। अब बात करते हैं Visa के डॉक्यूमेंट्स की। देखो Visa के डॉक्यूमेंट्स में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो आपका आपके जो फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स होते हैं। फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स में आपकी बैंक स्टेटमेंट आ जाती है और फिर आपके प्रूफ आ जाता है कि आपका पैसा आया कहाँ से और आपकी स्पॉन्सर की डिटेल्स आ जाती हैं। तो पहले स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला डॉक्यूमेंट जो आपको चाहिए होगा वो आपको एप्लीकेशन फॉर्म चाहिए होगा, Visa एप्लीकेशन फॉर्म। अगर आपको नहीं पता वो क्या है तो आप जो है मेरी पिछली वीडियोस में जाके देखो, मैंने उसमें एक्सप्लेन किया है डिटेल्ड कि आप कैसे फिल करते हो। उसके बाद आपकी दो passport size pictures, white background और मिनिमम सिक्स मंथ्स ओल्ड, ये इसकी रिक्वायरमेंट है। और उसके बाद आपका पासपोर्ट पासपोर्ट की कॉपी चाहिए होती है और आपका पासपोर्ट चाहिए होता है। तो मैं आपको बता चुका हूँ कि थ्री मंथ्स की वैलिडिटी होनी चाहिए और दो ब्लैंक पेजेस पासपोर्ट में होने चाहिए। यार इतना घूमे कहाँ है कि हमारे पेजेस फिल हुए होंगे। और उसके बाद आपका सीमिया, स्टेटमेंट ऑफ कंपेरेबिलिटी और वेरिफिकेशन इस साल जो इन्होंने थोप दिया है। और फिर उसके बाद प्री इनरोलमेंट लेटर जो आपको यूनिवर्सिटी टेली पोर्टल पर आ, मिला होगा वो अटैच करना है। और इसके बाद जो बहुत मोटे मोटे डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपके फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स हैं, इसको मैं सारे डॉक्यूमेंट्स के एंड में डिस्कस करूँगा। और फिर आपका आ जाता है proof of accommodation in Italy, मतलब आप इटली में अकोमोडेशन का प्रूफ आपने शो करना है कि आपने एक महीने का होटल आपने वहाँ बुक किया है, कि आप जाते साथ ही रोड पे नहीं रहोगे, आपका घर है वहाँ रहने के लिए। और फिर उसके बाद आपका आ जाता है एक इंश्योरेंस और फिर उसके बाद कंफर्म फ़्लाइट बुकिंग। देखो यहाँ पर मैं एक चीज़ आपको ऐड करता चलूँ, इंश्योरेंस, टिकट और अकोमोडेशन, अगर आपको ये तीनों चीज़ें बनवानी हैं तो आप मेरे रेफरेंस से या मुझसे आप बनवा सकते हैं। मुझे जस्ट एक ईमेल करें या Instagram पर मुझे डीएम करें, मैं वहाँ आपको डिटेल्स बताऊँगा। बहुत चीप और मतलब आसानी से मिल जाएगा इन शॉर्ट। तो अब बात करते हैं फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स की। फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स में आपको क्या क्या चाहिए होता है। देखो फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स में जो है सबसे पहले आप जो है वो बैंक स्टेटमेंट काउंट कर लो। तो बैंक स्टेटमेंट जो है वो आपके स्पॉन्सर की होगी, पच्चीस लाख है, तीस लाख है, जितने की भी है, फ्रेश बैंक स्टेटमेंट होनी चाहिए। लेट से कल आप Visa फाइल करने जा रहे हो तो आप आज अपनी बैंक स्टेटमेंट निकाल के रख लो ताकि कल आप अप्लाई सबमिट कर सको। मिनिमम जो है वो एक हफ़्ता एक हफ़्ता हाँ एक हफ़्ता कह सकते हो, वन वीक ओल्ड होनी चाहिए, उससे ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि फिर जेरीज आपकी फ़ाइल जाती है या फिर बी एल एस इंटरनेशनल या जो भी है, तो मतलब बिल्कुल फ्रेश जितना हो सकता है उतनी फ्रेश डॉक्यूमेंट रखो, बासी ना हो। बैंक स्टेटमेंट जो है वो मिनिमम थ्री मंथ्स की होनी चाहिए और मैक्सिमम सिक्स मंथ की होनी चाहिए। जब मैं आया था तो मैंने खुद पाँच मंथ की फाइव मंथ्स की बैंक स्टेटमेंट सबमिट की थी, तो it's not a big deal. तो अगर आपकी तीन मंथ्स की है तो सबमिट कर सकते हो, चार की है कर सकते हो, छः तक की भी कर सकते हो।
उसके बाद है evidence of other financial resources, economic guarantees and वगैरह वगैरह। सो देखो, आपका स्पॉन्सर जो भी है, अगर आपके स्पॉन्सर का बिजनेस है और बिज़नेस एफबीआर में रजिस्टर्ड होना चाहिए, जो भी आपका स्पॉन्सर होगा वो एफबीआर में रजिस्टर्ड होना चाहिए। बहुत लोग क्वेश्चन करते हैं कि स्पॉन्सर हमारा रजिस्टर्ड नहीं है तो आज अगर हम उसको एफबीआर में रजिस्टर्ड कर दें तो पिछले दो साल के टैक्स रिटर्न्स कैसे बनेंगे। It's not a big deal, आपके स्पॉन्सर के टैक्स रिटर्न्स बन जाएंगे। बहुत सारे टैक्स, क्या कहते हैं उसको, टैक्स एडवाइज़र्स कहते हैं या जो टैक्स फाइल करते हैं वो बैठे हैं पाकिस्तान में। आप किसी से भी कांटेक्ट करो, बहुत सारे लोग आपको बना के दे देंगे, कोई मसला नहीं है। दो साल के टैक्स रिटर्न्स भी मिल जाएंगे। Visa से आप 20 दिन पहले भी आप उसको फाइलर बना फाइलर बना सकते हो, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा कि आज की तारीख में जल्दी से करा लो ताकि प्रोसेस आप और डिले ना कर सको। आपके स्पॉन्सर जो है वो फाइलर हो गया, उसके दो साल के टैक्स रिटर्न्स आप आराम से आपको मिल जाएंगे। और आपके अगर स्पॉन्सर का बिज़नेस है तो आपकी बिज़नेस की सारी डिटेल्स उसमें अटैच करोगे। और उसके अलावा अगर स्पॉन्सर की कोई जॉब है, गवर्नमेंट जॉब है, तो आप उसको अटैच करोगे। लेट्स से आपके स्पॉन्सर की जॉब नहीं है, वो रिटायर हो गया है, तो रिटायर हो गया तो आप उसकी जो भी डिटेल है, जो भी डिटेल आपको लगती है ना कि हाँ यार मुझे लगता है कि हाँ यार मुझे ये ये चीज़ अटैच करनी चाहिए, वो आप उसमें अटैच कर दो। चाहे वो सैलरी स्लिप्स हो या जॉब स्लिप हो या फिर कॉन्ट्रैक्ट हो या कुछ भी हो। अगर बिज़नेस है तो लेटर हेड होता है या बिज़नेस को कोई प्रूफ होता है कि यार ये चीज़ आप बेच रहे हो, ये चीज़ आ रहा है, या सरकार की तरफ से कोई सर्टिफिकेट दिया होता है कि भाई आप बिज़नेस करने के लिए एलिजिबल हो या आप बिज़नेस करते हो, तो जो आपको लगता है वो आप अटैच करो। और अगर आप फ्रीलांसर हो, फ्रीलांसर तो फिर आप भी कर सकते हो, लेकिन शर्त ये है कि आप जो है एफबीआर में रजिस्टर्ड होने चाहिए और आपका पैसा आता है, कितना आता है, कहाँ से आता है, कैसा आता है, ये सारी चीज़ें। अब प्लीज़ मुझसे ये मत पूछना कि अगर मैं ऐसा करता हूँ, मेरे फादर फार्मर हैं तो मेरा क्या होगा। देखो मुझे इसका आइडिया नहीं है, मैं जस्ट आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ। आपको इससे रिलेटेड जो भी लगता है कि ये चीज़ इंपॉर्टेंट है तो आप उसको अटैच कर दो। उसके बाद सैलरी एविडेंस मैं आपको अभी बता चुका, सैलरी है तो सैलरी, अगर बिज़नेस है तो बिज़नेस की डिटेल्स। उसके बाद affidavit by the sponsor for final support. Let's say आपके फादर आपको स्पॉन्सर करते हैं तो एक एफिडेविट बनेगा, ये मेरा बेटा है, मैं इसको सपोर्ट कर रहा हूँ, और फिर उसमें यही सारी डिटेल्स आएंगी और फिर एंड में आपके स्पॉन्सर का सिग्नेचर होता है। ये स्टाम्प पेपर बोलते हैं ना हमारे स्टाम्प पेपर, तो उस पर बनता ही है, पचास या सौ का होता है, सौ वाले पे शायद मैंने बनवाया था तो उस पर बनता है। और फिर उसके बाद टैक्स रिटर्न्स हैं, मैं आपको बता चुका हूँ। और फिर उसके बाद relationship proof with the sponsor, FRC, आपने डी एफ आर सी जैसे स्कॉलरशिप के लिए चाहिए होता है तो वही सेम एफ आर सी आप इसमें भी अटैच कर देना। एक और चीज़ मैं आपको बताऊंगा, देखो जब आप मोफा जाते हो ना एफ आर सी अटैच कराने के लिए, तो आप मोफा जाओ, देखो एफ आर सी आपका बनेगा तो आप एफ आर सी की दो कॉपीज़ करा लो। एक कॉपी जब आप जाओगे स्कॉलरशिप डॉक्यूमेंट्स अटैच कराने तब करा लेना, और एक एफ आर सी visa के लिए करा लेना, क्योंकि एफ आर सी पे मोफा का जो अटेस्ट करते हैं तो उस पर क्यू आर कोड आता है। जिस दिन भी आपने सारे डॉक्यूमेंट्स एक साथ कराए होंगे वो स्कैन होगा तो सारे डॉक्यूमेंट्स शो हो जाएंगे। अगर आप Visa Visa के लिए स्कॉलरशिप डॉक्यूमेंट्स भी शो कराओगे तो थोड़ी सी गड़बड़ हो जाएगी। कहने का मतलब आप Visa अप्लाई करते हो, उनको नहीं पता चलना चाहिए कि आप स्कॉलरशिप भी अप्लाई कर रहे हो, क्योंकि Visa के लिए आपने बहुत सारी बैंक स्टेटमेंट दिखाई है, उनको शो किया कि आप बहुत अमीर हो, और फिर साथ में स्कॉलरशिप के डॉक्यूमेंट्स देखेंगे, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। और फिर उसके बाद आपके जो स्पॉन्सर का है ओरिजिनल बैंक स्टेटमेंट, जो सबसे पहले डिस्कस मैं कर चुका हूँ, और इसमें एंड में लिखा है अकाउंट मेंटेनेंस सर्टिफिकेट। जिस भी ब्रांच में आपका आपके आपके स्पॉन्सर का अकाउंट है, वहाँ आप उनसे रिक्वेस्ट करो कि एक अकाउंट मेंटेनेंस सर्टिफिकेट चाहिए, जो ये बताता है कि आपका अकाउंट जो है वो रनिंग है, फ्रेश है, रनिंग है, पैसा आता है, पैसा जाता है। तो उस पर अकाउंट मेंटेनेंस सर्टिफिकेट पे जो क्या है यार, वो ब्रांच मैनेजर का साइन भी होता है, और बस ये चीज़ें आपने ले जाके अटैच करनी है। तो इसके बाद आपके पास दो चीज़ें हैं, DOV के डॉक्यूमेंट्स या सीमिया और Visa के डॉक्यूमेंट्स सारे आपके पास आ गए। इन सब में इन सबको आपने क्या करना है, अटेस्टेड वेरीफाइड है, फाइनल है, रेडी है, मतलब आपकी फ़ाइल बन गई है, कंपाइल हो गई है, सिर्फ आपने जाके सबमिट करना है। आप इसको ऐसे पैक करो, फोटोकॉपी वाले के पास जाओ, पूरे सेट की एग्जैक्ट दो कॉपीज़ कराओ। अब देखो दो कॉपीज़ कराने का क्या मतलब है, एक ओरिजिनल और एक कॉपी जेरीज़ वाले या BLS वाले आप रख लेंगे, और दूसरी कॉपी आपके पास रहेगी, आपके काम आएगी। लेट से आपका Visa लग जाता है तो आप आते हो तो आपको बैंक स्टेटमेंट, इंश्योरेंस और ये सारी चीज़ें आपको बाद में भी काम आती हैं। और उसके अलावा फिर आपके पास रहता है तो फिर एक प्रूफ होता है और अच्छा लगता है। मुझे तो अच्छा लगता है, जो मेरे पास आज भी है मैं लेके घूमता हूँ। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और बहुत कुछ सीखने को मिला होगा, नहीं तो कुछ तो सीखा होगा आपने। अगर नहीं लगी तो कुछ भी नहीं कर सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त, वस्सलाम।